question कहता है a train takes five minutes to cross an electric pole एक train जो है एक बिजली के खंबे को पार करने में पाँच मिनिट का समय लेती है आगे कहता है then the time taken by another train एक दूसरी train के द्वारा whose length is just double of the first train जिसके लंबाई पहली वाली train से दोगुनी है and moving with same speed और उसकी speed जो पहली वाली train की speed थी और second train की speed बराबर है दूसरी train की way speed है जो पहली वाली की थी to cross a platform एक platform को पार करती है और its own length जो की उसकी ही लंबाई के बराबर है तो बताए कितने समय में उस platform को पार करेगी 20 minutes चलिए बच्चों हम लोग start करते है question क्या कहता है question कहता है एक train takes five minutes to cross an electric pole एक train electric pole को पार करने में पांच मिनिट का समय लेती है ठीक है यह देखने लेते हैं यह train है और यह electric pole है इसको पार करने में train के द्वारा five minutes का time लिया जाता है कहता है एक दूसरी train है then the time taken by another train दूसरी train के द्वारा क्या समय लिया जाएगा whose length is just double of the first train जिसकी लंबाई पहली वाली train से दोगनी है ठीक है double लंबाई है दोगनी लंबाई है double of the first train and moving with the same speed उसकी speed वही है जो पहली वाली train की है to cross a platform of its own length और एक platform को पार करने में उसको द्वारा कितना समय लिया जाएगा जिस platform की लंबाई उसी की लंबाई के बराबर है यह देखो बच्चों कहता है एक train एक electricity pole को पार करने में पांच मिनट का समय लेती है इसको पार करती है एक something speed से है speed हमें मालूम नहीं यह क्या है वो पांच मिनट में electricity pole को पार कर दी है इसका मतलब अपनी लंबाई के पराबर दूरी तैक कर दी है पांच मिनट में कहता है एक दूसरी train है जिसकी speed पहली वाली speed के बराबर है उतनी speed है जितनी पहली वाली train कि ये लंबाई पहले वाले से डबल है माल बालने यह एक अनूसरी बात है रिशों िबात जिसकी लंबाई इसकी लंबाई के बराबर है या आया यह एक्स है वो इस train के बराबर है तो total कितनी हो जाएगी जब इसको पार करेगी दोनों की लंबाई के बराबर इसका मतलब 4x हो जाएगी तो 1x कवर करने में train के द्वारा 5 minutes का समय लेता है क्योंकि इसकी speed समान है तो इसका मतलब 1x दूरी तै करने में 5 मिनिट का समय लिए था तो 4x दूरी तै करने में कितना समय लेगा पांस से मल्टिम लेंगा पांस चोग बीस तो 20 minutes विल बी आवार आंसर सिंपल कोश्चन है पहली बार पढ़ रहे हैं लोग तो लंधी लग रहा है सेकिंड टाइम जब इस question को करेंगे तो इजी लगेगा ठीक है समझ लें ज़रा question को question क्या कहता है monkey climbs up a pole ascends 6 meters and slips 3 meters in alternate minute कहता है एक जो मंदर है किसी पोल उपर 6 minutes 6 meter चड़ता है पहले मिनट और अगले ही मिनट 3 meter नीचे खिसक जाता है alternate में कहता न कि पहले मिनट तो चड़ेगा दूसरे मिनट नीचे खिसक जाएगा ठीक है तो पहले मिनट 6 meter चड़ता है दूसरे मिनट 3 meter नीचे खिसक जाता है if the pole is 60 meter high अगर pole जो है 60 meter उंचा है तो बताइए how long will it take to the monkey the monkey to take reach the top तो टॉप तक पहुचने में उस बंदर को कुल कितना समय लगेगा बताएं जारा थर्डी थर्डी वन बता रहे हैं अभी कि बागी भी चेक को रहा कितना आ रहा है है कि चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं कि क्या कहता है कि कहता एक पोल है जिसकी उचाई साथ मीटर है सिस्टी मीटर उचा एक पोल है करता एक बंदर पहले मिनट छे मिटर पोल पर चड़ता है और अगले ही मिनट तीन मीटर नीचे खिसक जाता है अगले ही मिनट तीन मीटर नीचे खिसक जाता है आपसे पूछा जाता कि टॉप तक पहुंचने में बंदर को कुल कितना समय लगेगा अब दो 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 बच्छे इसको कुश्चन को कर लेते हैं बच्छो यह उसने कमाया और यह गमा दिया तो इसका मतलब रिमेनी कितना रह गया उसका थ्री मीटर उसका अर्णिंग रह गया यह अर्ण किया और यह उसने खर्च कर दिया तो इसका मतलब सेविंग कितना रह गया तीन मीटर तो इसका मतलब दो मिनिट में दो मिनिट वारा कितना खंबी पर चड़ा गया तीन मिटर चड़ा गया तो यह प्रोसेस जारी रहा थी कैई चड़ा और उठीश क्यों इसमें क्या करना आप लोगोंने बच्चा क्या करेगा इसको दो मिनिट को इसको डिवाइट कर देगा 30 आंसर निकालेगा पर ऐसा नहीं करना अब हम लोग देखते हैं लास्ट की जो जम्प होगी बंदर की वो टॉप पर होगी तो वो उसमें क्या करेगा 6 मीटर कमाएगा उसमें किसके करेगा उसमें का टॉप तक पहुचने में कितना समय लगा तो इसमें क्या अर्णिंग होगी थर्चा नहीं होगा यहां पर क्या है लास्ट का एक मिनिट है लास्ट के एक मिनिट में बंदर के द्वारा 6 मीटर अर्ण किया गया कमाया गया इसके नीचे कितना रह गया चोवन मिटर रह जाता है और यहां पर क्या प्रोसेस रहा यही प्रोसेस रहा अब हम देखते हैं दो मिटर तीन मिटर चड़ने में दो मिनिट का समय लगता है तो चोवन मिटर चड़ने में बंदर को कितना समय लागा हुआ रिशो परपोशन के इसाफ से देख लेते हैं इसको हम लोग काट भी सकते हैं, एकाकी नियम भी का सकते हैं, या रिशो पर्पोर्शन भी का सकते हैं, तीन से काटते हैं, तीन एकम तीन, तीन अठे चौबिस, ठीक है, तीन एकम तीन, और तीन अठे चौबिस, अठारा आता है, ये अठारा गुना तो पिटा ये भी अठा तीन मीटर चड़ने में बंदर को कितना समय लगता है दो मिनिट का समय लगता है इसका मतला एक मीटर चड़ने में कितना समय लगता है दो बटा तीन और यहां कवर करना था चोवन मीटर कवर करने में कितना लगता है गार देता है तीनिका में तीनट है चौविस तो यह आ ग लेगा दैनानसर भी थरडी से सेवन तो मिनट यह आपका सैथिस मिनट आइगा चलिए अगला कुश्चन करते हैं लोग दोबारे करते हैं कि क्याता है ए एक कि दोबारे करूंगा मैं इस कुश्चन को अठाऊ भी कुर्शन बना ले दे, कता एक पोल की उचाई 50 मीटर है, एक पोल की उचाई 50 मीटर है, एक बंदर, पहले मिनट, एक बंदर, पहले मिनट, पहले मिनट, 6 मीटर चड़ता है, पहले मिनट, 6 मीटर चड़ता है, और अगले मिनट, सेकेंड मिनट में, 4 मीटर नीचे खिसक जाता है, 4 मीटर नीचे खिसक जाता है, तो खंबे के शीर्ष तक पहुचने में, बंदर को कुल कितना समय लगा? करके देखो, चापता अंसर आजाए? 45 मुझे तो सही लग रहा? चलो बच्छो, आम लोग स्टाट करते हैं, देखो यह ध्यान रखना जो लास्ट की जम्प होती है, वो टॉप तक पहुचने की बात कर रहा है, तो टॉप तक पहुचने के बात, अगर मैं यहां पर टॉप तक, मैं, यानि कोई भी होगा, वो यहां तक टॉप तक पहुच के लिए उसकी बात अलगा है, यहां देखो, यह जो लास्ट की जम्प है, यह टॉप तक होगी उसकी, और यह कितना मिटर कवर करेगी, छे मिटर, और उसमें समय कितना लगेगा, एक मिनिट का समय लगा हुआ उसे, ठीक है, उसके बाद किस लग गया, उससे मतलब नहीं है रिमेनिंग कितना रहा था बच्चों, पचास में से छे मिटर उसने लास्ट के वाली जम्प में कवर गिया, इसका मतलब इससे पहले, चावालीस मिटर कवर करने में, यही प्रोसेस अपलाई हुआ हुआ हुआ, गया होगा, नीचे खिसक गया हुआ, पहले मिनिट उसने छ मिटर कवर किया गया, यानि हर मिनट एक मिटर आएगा ना, परते एक मिनट, एक मिनट में एक मिटर की वैल्यू लगाई जाएगी, तो चावालीस मिटर कवर करने में, कितना, चावालीस मिनट लगे हुआ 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 है, चावालीस मिनट में, चावालीस मिनट लगे, और respectively at the rate of 9 and 10 km an hour. दो साइकलिस्ट हैं जिनकी speed है 9 km per hour वो 10 km per hour. आगे कहता है find the distance traveled when one takes 32 minutes longer than the other. तो बताइए distance कितना है यदि एक दूसरे की तुलना में 32 minutes का समय ज़्यादा लेता है रेशो proportion में ऐसे question रहते हैं बिटा देखो जैसे मैं यहां पर बताता आपको इस पर नहीं जाओंगा भी पहले एक छोड़ी चीज बताऊंगा जैसे कहता है एक कार की स्पीड 40 km पर आवर है और एक ट्रक की स्पीड 60 km पर आवर है तो बताइए इनके द्वारा जो समय लिया जाएगा उसका रेशो क्या आएगा तो बिटा इसमें क्या करते है यह क्या बताई जा रही है इसकी पल्टी मार देना, 3 is to 2 आता है, क्या आता है, 3 is to 2, समझ रहे हैं बाद, अब देखो, ये निकाला और इसके बाद, पल्टी मार दी, अगर मैं इसको आपको कहता है, भी सिद्ध करो, जैसे समझाएं कैसे किया, अब मैं क्या करता हूँ, इसका LCM लेता हूँ, ठीक है, LCM क्या समय लेगी, 3 hours का, जो यहां पर आता है, और जब इसी 120 किलोमेटर को, ट्रक तै करेगा, 60 किलोमेटर पर आवर की गती से, तो कितना लेगा, 2 गंटे का, तो ये क्या करना, आपने पल्टी मार देना, same question, same process will be applied here, यहां भी ऐसे ही हुआ, अब करके देखो, आप लोग, मैं इ तो मैंने करवा दी आपको, रहा दिखा दी है, बाकि आपने चलना अब, करते हैं बिटा, ये दो को, ये क्या है, इनकी स्पीड है, ठीक है, दो साइकलिस्ट है, A और B, जिनकी स्पीड है, 9 किलोमेटर पर आवर, 10 किलोमेटर पर आवर, तो रेशो क्या हुआ था, बिटा, स्पीड का, 9 is to 10 आगया, ये स्पीड का रेशो है, और जब टाइम की बात की जाएगी, टाइम के लिए मैंने बता दिया, इनको पल्डी मार देना, 10 is to 9 आए, ठीक है, अगर इसने 10 घंटे का समय लिया, तो ये 9 घंटे का लेगा, ये 10 मिनट का लेगा, ये 9 मिनट का लेग ये 1x टाइम जादा ले रहा है, और समय कितना जादा ले रहा है, 32 मिनट, तो 1x की वैलू बिटा, 32 मिनट है, तो 10x की वैलू क्या होगी, 10 से आप मल्डिप्लाई कर देते हैं, तो ये आ गया 320 मिनट, यानि ये जो वेक्ति है, 320 मिनट में इस दूरी को तै करता है, पर देखते है, 320 मिनट में, वह कितना डिस्टेंस कवर करेगा, यदि उसकी स्पीड 9 किलोमेटर पर आवर है, तो 320 मिनट को मैं आवर में कनवर्ट कर लेता हूँ, क्या करेंगे इसका, आप उनमें 60 जाएगा, ठीक है, 320 will be divided by 60, कार देते हैं बिटा, तो ये कितना आता है, 16 by 3, 3, 16 पटा 3 ही करता हूँ, अभी क्योंकि multiply करना, 16 पटा 3 यहां पर लिख लेते हैं, इतने hours लगते हैं, तीन तिया नो, और 16 तिया 48, 48 किलोमेटर will be your answer, ठीक है, तो 48 किलोमेटर डिस्टेंस आएगा, जो की cyclist A और B तै करते हैं, तो इस तरह से question को करना है, इसका screenshot लो, ठीक ह एक्जांस में यह आया हुआ है, मैं side हो जाता है, एक बार, है बीटी, क्यों कि, देखो, यह speed का था, मैंने इसको time के ratio में convert के, यह 10x लेगा तो 9x लेगा, यह जो है, इसकी तुलना में 1x ज्यादा ले रहा है, ठीक है, और question में यह कहता है, 32 मिनट ज्यादा लेता है, तो 1 1x की value 32 है, तो 10x की value क्या होगी, यह आ जाएगा, ठीक है, तो इतने घंटे में वो दूरी त्या करता है, 16 बटा 3 घंटे में, तो 1 घंटे में 9 km सी speed से जाता, 16 बटा 3 घंटे में कितना होगा, 40, अब बेटा जैसे, अभी आपने कहा, इस से multiply किया हूँ किया, अभी मैं इसक अगर यहां से करना चाहूँगा, तो यहां से भी हो जाएगा, आप 9 से multiply कर देना, और 10 से multiply करना, उस condition में भी हो जाएगा, ठीक है?